हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का PN sir YouTube channel में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, trigonometry चैप्टर में इसके पहले लेक्चर में हमने प्रैक्टिस सेट 8.2 का क्वेश्चन 1 और क्वेश्चन 2 दोनों क्वेश्चन के सॉल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है। इस वीडियो लेक्चर में हम प्रैक्टिस सेट 8.2 के जो रिमेनिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4, इन दोनों क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। वैसे तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं बनेगा क्योंकि दो ही क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस हमें यहाँ पे देखने हैं, सीखने हैं। ओके, देखिए फ्रेंड्स, trigonometry ये जो चैप्टर है ये क्लास 10th, 11th, 12th तीनों क्लासेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर class 9 का trigonometry चैप्टर अच्छी तरह से प्रिपेयर करते हो, कंसेप्ट्स को अच्छी तरह से समझ लेते हो, तो यही कंसेप्ट आपको क्लास 10th, 11th और 12th तीनों क्लासेस में मैथमेटिक्स में यूज करने हैं। तो मेरा आप सभी के लिए सजेशन रहेगा, class 9 का trigonometry ये चैप्टर अच्छी तरह से प्रिपेयर कीजिए, तो आगे आपको मतलब क्लास 10th, 11th और 12th इन तीनों भी क्लासेस में किसी भी प्रकार की डिफिकल्टी, किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको वहां पे नहीं आएगी अगर इस चैप्टर को इस समय आप अच्छी तरह से इसे प्रिपेयर करते हो। और बहुत ही सिंपल trigonometry कंसेप्ट है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंसेप्ट हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत भी नहीं है। ठीक है, देखिए यहाँ जो क्वेश्चन नंबर 3 हमें दिया है, साइन थीटा का वैल्यू 4/5 है। अगर ऐसा है तो हमें कॉस थीटा का वैल्यू फाइंड करना है। Sine theta is 4/5, we have to find cos theta. देखिए फ्रेंड्स, हमने इंपॉर्टेंट इक्वेशन इन trigonometry इसको प्रूव भी किया है, sine square theta plus cos square equals to 1, इसे हम फंडामेंटल आइडेंटिटी भी कहते हैं। तो इसी आइडेंटिटी को यूज करके हम यहाँ पे कॉस थीटा का वैल्यू फाइंड करेंगे। ठीक है, देखिए अब हमारे पास क्या है, साइन थीटा का वैल्यू है 4/5। ओके, देखिए फ्रेंड्स, हम आइडेंटिटी यूज करेंगे sine square theta plus cos square theta equal to 1। इसे कहते हैं हम आइडेंटिटी या फिर important equation in trigonometry. Okay, अब यहाँ पे साइन थीटा का वैल्यू हम 4/5 सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो 4/5 ब्रैकेट स्क्वायर प्लस यहाँ पे रहेगा cos square theta and this is equals to 1। 4/5 का स्क्वायर हमें मिलेगा 16/25 plus cos square theta equal to रहेगा 1 and therefore cos square theta equals to हम लिख सकते हैं 1 माइनस 16/25। इसका मतलब cos square theta equals to रहेगा 25 माइनस 16/25 and therefore cos square theta equal to रहेगा, देखिए 25 माइनस 16। अब ये आपको समझ में आ रहा ना, हमने इसे इस प्रकार से क्यों लिया है, क्योंकि यहाँ का डिनोमिनेटर कुछ भी नहीं, मतलब कितना है 1 है, तो हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लिया, 25 से 1 को मल्टीप्लाई किया, 1 से 16 को मल्टीप्लाई किया, 1 इंटू 25 यहाँ पे 25 रहेगा। Now 25 minus 16 it will be 9, 9/25 And therefore cos square theta equals to रहेगा 3/5 और फिर ये ब्रैकेट स्क्वायर, या फिर आप इसे ऐसा भी कह सकते हो, ठीक है ना, 9/25 को ऐसा भी लिख सकते हो 3 स्क्वायर अपॉन 5 स्क्वायर, ठीक है। अब दोनों साइड का स्क्वायर रूट लेते हैं। Now taking, ध्यान दीजिए, taking square root on both sides, दोनों साइड का अगर हमने स्क्वायर रूट लिया तो देखिए यहाँ पे cos theta equals to हमारे पास वैल्यू रहेगा 3/5। बहुत ही सिंपल है। और ये वैल्यू फाइंड करने के लिए हमने यूज किया है fundamental identity, sine square theta plus cos square theta equals to 1। इसको आपको याद रखना है क्योंकि इस आइडेंटिटी को 9th, 10th, 11th, 12th चारों भी क्लासेस में हमें यूज करना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास 6 से 12 तक IIT, JEE या नीट का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan, other state boards, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है class 9 से 12 तक IIT, JEE, NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक 1। तो आज ही डाउटनट ऐप इंस्टॉल करो, अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक लेकर आओ। प्रैक्टिस सेट 8.2 का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पे हमें cos theta 15/17 दिया है और sin theta का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हमारे पास cos theta का वैल्यू है 15/17। अब इसे सॉल्व करने के लिए हम फंडामेंटल आइडेंटिटी यूज करेंगे। Sin square theta plus cos square theta equals to 1, ये है यहाँ का आइडेंटिटी, ठीक है। यहाँ पे अब हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं। Now sine square theta plus cos theta का वैल्यू 15/17 है, इसका स्क्वायर इक्वल्स टू 1। इसका मतलब sine square theta plus 225 upon 289 equal to 1 रहेगा। इसका मतलब sine square theta equal to रहेगा 1 माइनस 225 अपॉन 289, मतलब sine square theta equal to, इसे अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो 289 माइनस 225 अपॉन 289 होगा, ठीक है। इसका अगर हम सब्सट्रैक्शन लेते हैं तो sine square theta equal to रहेगा 64 upon 289, 289 minus 225 it will be 64, ठीक है ना। 9 माइनस 4 9 - 5 4, 8 - 2 6। तो अब देखिए friends, sine square theta equals to हम लिख सकते हैं 8/17, तो ये होगा 8 स्क्वायर अपॉन 17 स्क्वायर, ठीक है ना। 64 is the square of 8 और 289 17 का स्क्वायर है। Now taking square root on both sides, हम दोनों साइड का स्क्वायर रूट लेते हैं। Taking square root on both sides, अगर हमने दोनों साइड का स्क्वायर रूट लिया तो देखिए साइन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर रूट साइन थीटा होगा, 8 का स्क्वायर रूट 8 रहेगा और 17 का स्क्वायर रूट रहेगा, 17 स्क्वायर का स्क्वायर रूट रहेगा 17। तो इस प्रकार से साइन थीटा का वैल्यू रहेगा 8/17, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हमने सिर्फ प्रैक्टिस सेट 8.2 के जो रिमेनिंग क्वेश्चंस थे, क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4, दोनों क्वेश्चन के सोल्यूशन को बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है। इस चैप्टर का हमने प्रैक्टिस सेट 8.1 उसके भी हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन को डिस्कस किया है। प्रैक्टिस सेट 8.2 के हर एक क्वेश्चन के सोल्यूशन को डिस्कस किया है। साथ में जो फंडामेंटल आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta equals to 1, इसका प्रूफ भी हमने बहुत ही अच्छी तरह से सीखा है। ओके, जो भी थ्योरेटिकल पार्ट नेसेसरी है उसे भी हमने बहुत ही अच्छी तरह से डिस्कस किया है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम प्रॉब्लम सेट 8 के क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को डिस्कस करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपके जितने भी फ्रेंड्स अभी class 9th, 10th, 11th, 12th इनमें से किसी भी क्लास में महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड में कहीं पे भी पढ़ते होंगे, उन सभी को मैथमेटिक्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए अवश्य कहिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम class 9th, 10th, 11th, 12th चारों क्लासेस का स्टेट बोर्ड का मैथमेटिक्स का प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी तरह से करते हैं। वीडियो देखे बाद लाइक जरूर कीजिए, इन वीडियोस को आपके पूरे फ्रेंड के साथ अवश्य शेयर कीजिए और देखिए फ्रेंड्स, ना भूलते हुए एक अच्छी सी कमेंट मुझे जरूर सेंड करनी है, ठीक है। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thanks for watching this video.